बंदे मातरम, बंदे गव, मातरम, बंदे ब्रक्षाओं मैं आज आपको दुनिया का सबसे सस्ता और सबसे असरदारक पैस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड के बारे में बताने वाला हूँ कीट ना सके बताने वाला हूँ जो मातर 1.500 रुपे में लाखो का पैस्टिसाइड निसेक्टिसाइड आप बना सकते हैं और ये इतना जादा फायदे मन्दे इसकी मैं पूरी आगए आपको डेटेल देता हूँ मैं आपको C.V.I.L. Soil Technology के बारे में बताना चाहता हूँ जो इतना असरदार इतना ताकतवर और किसानों के लिए वरदाने भाई हो मातर 1.500 रुपे में आप लाखो का पैस्टिसाइड निसेक्टिसाइड या कीट नासक बना सकते हैं तो इसके लिए आपको 200 लीटर की टंकी चाहिए इस 200 लीटर की टंकी में आपको 170 लीटर पानी भरना है 170 लीटर पानी भरने के बाद आपको एक गड़ा खूदना है 3 x 4 का, 3 fit का इस 3 fit के गड़े खूदने के बाद जो इसमें से आप 1 तसला मिट्टी निकानला है हमारी प्लास्टिका तसला आता है उसमें लगबग 15 किलो मिठ्टी आती है तो आपको खोदना और इसको हम सबस्वाइल कहते हैं क्यूंकि तीन फिट जमीन की नीचे चिपकने वाली मिठ्टी होती है तो इस सबस्वाइल को एक तसला मिठ्टी आपको इस 170 लीटर पानी में की टंकी में डाल देना है? एसके बाद आपको कोई भी बड़ा पेड जो 50 साल पुराना हो उसके एक तसला मिट्टी लेना है 15 kg और उस मिट्टी को भी आपको इस 170 लीटर वाली कान की में डाल देना है तो 15 kg आपकी sub soil मिल गई और 15 kg आपकी बड़े पेड़ के नीचे की मिट्टी मिल गई 30 kg इस 30 kg मिट्टी को इस टंकी में आपको हिलाना है 24 घंटे बाद ये पानी से पूरी तरीके से मिल जाएगी तो ऐसे ही आप एक लेवर लगाके ऐसी कई 50 टंकी आप बना सकते हैं अब इसका आपको में फाइदा बताना चाहता हूं इस टंकी को आपको वानी को भरना है हमारे जिससे हम इस प्रे करते हैं इस्प्रेय पंप में कर सकते हैं, माउंटेंट टैंक पंप में कर सकते हैं, टैक्टर पंप में आप कर सकते हैं, और इसको इस्प्रेय जब आप अपनी जमीन में करेंगे, आप अपने पेड़ पोदों में करेंगे, तो इसको थोड़ा सा आपको दूसरे कीट ना सक के तो उसको नहीं खाएंगे क्योंकि वो हरे पत्ते खाने आए थे और उसके अलावा इस मिट्टे का पानी जो आपके जमीन में जाएगा तो यह पोशन का भी काम करेगा उसलिए करेगा क्योंकि जो हम बड़े पेड़ की नीची की जिसमें मिट्टी लाते हैं तो उसमें ऑक्स लोग कहते हैं इसमें कि बर्साथ की मिट्टी धुल जाती है तो इसमें आप एक काम कर सकते हैं जो आप ये 200 लिटर की टंकी में 170 लिटर पानी और 30 kg मिट्टी बनाते हैं इसमें आप लगभग 50 gram R&D का तेल डाल सकते हैं R&D का तेल एक तरीके से चिक्कू का काम करेगा R&D के तेल डालके अगर आप इसमें श्प्रे करेंगे तो आपको बरसात के समय भी वो मिट्टी आपकी पत्ती में चिपकी रहेगी और उसको गिरने नहीं देंगी तो आप सोचिए कि मिट्टी की ताकत क्योंकि हम सब लोग मिट्टी के बनें मिट्टी में कितनी बड़ी ताकत है इससे कोई कीट का नास नहीं होगा, कोई इल्ली मरेगी नहीं सिर्फ ये साबधानी है कि हमने हमारी फसल लगा, हमारी हरी पटी हूगी उस समय हमने इसका इस्प्रे कर दिये तो आपके उसमें हीट या इल्लिया किसी तरीकी की बिमारी नहीं लगेगी ये रामबान एलाज है हम पिछले चार साल से कर रहे है इसको scientifically proof हो चुका है और कितना सस्ता है दोस्को ना इससे आपको रोग लगेगी ना ये जहर लायक है और मिट्टी हर जगे पाई जाती एक लेवर तीन फिट का गड़ा खोदके उसके अंदर की सब सोईल मिट्टी डाल डालके कितने टैंक बना सकते हैं और आप लाखो रुपे का इंसेक्टिसाइड पैस्टिसाइड मातर देड़ सो रुपे में बना सकते हैं ये रामबान एलाज है सीवियाई सॉल्ट टेकनलोजी दुनिया की सबसे प्रभाबसाली टेकनलोजी में से एक है ये दुनिया की सबसे सस्ती और अच्छा पैस्टिसाइड और इसको आप प्योग कीजिए और अपनी धर्ती माता को सुजलाम सुजलाम बनाईए और किसान भाईयो इस चमतकारी चीज को बहुत अच्छे से अपनाके आप लोग जहर रही एक बहुत अच्छी पैदावार का ले सकते हैं सबजीों से लेके, पेड़ पौदों से लेके, मिट्टी से लेके, फसलों से लेके सोयबीन, गेहू, चावल, दाल, हर फसल में ये क्रांती कारी है तो CVIS All Technology को आप समझिए मातर 15-15 किलो मतलब 30 किलो मिट्टी और 170 लीटर पानी सिर्फ इस से ये बनती है इसको आप अपनाईए और अपने धर्ती माता को और अपने देश को आगे बढ़ाईए जैहन दोस्तों जो 200 लीटर में आपने 30 किलो सबसॉयल और सॉयल डाल के जो आपने खोल बनाए है इसको आप अपनी इस्परे मसीन चाए माौंटेन टेक्टर से स्परे करते हो जब आप उसको इस्परे करेंगे तो इसको नॉर्मल कीट ना सक से आपको जब जादा डालना है क्योंकि ये मिट्टी की परद जमाएगा और जैसे ही आप इसको इस्प्रे करेंगे तो ये पूरा आपको प्योड लेना है 200 लिटर की टंकी में इस मिट्टी को हिला के मिट्टी का गोल आप अपने स्प्रे पंप में लीजिए spray pump लेने के बाद आप उसको spray कीईजी पत्तियों में और जब आप पत्तियों में रवीपन जब दालनेria और जब पत्तियों में पोधों में एक पिट्टी की परत जम जाएगी जिसको कोई भी कीट खाएगा नहीं लगबग 30-40 एकड़ों में बहुत आराम से हो जाता है आगर थोड़ा बहुत को दिक्कत हो तो उसको आप खोल के हर बार इस परे करने के थोड़ा साफ कर सकते हैं तो इस परे करने के मैंने आपको बता दिया यह अपने आप में अद्भूत है यह चमतकार है और मिट्टी से बड़ी दुनिया में कोई ताकत नहीं हो तो इस मिट्टी की ताकत को समझीए जो टॉनिक और कीटनासा का काम करता है और इसकी शक्ति आज पूरा प्रमान मान रहा है और साइंटिफिकली भी प्रूफ हो चका है कि सीवाइस और टेक्रोजी अपने आप में अध्भूत है शांदार है चमतकारिक है और इसमें किसी जीव की हत्य भी नहीं होती है यह सिर्फ उनको रोक्थामी कर देता हो आएंगी तो उसको खाएगी नहीं तो दोस्तों इस